हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं एक नए सिलेबस, एक नए तरीके, एक नए जोश और उल्लास के साथ हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं Diploma polytechnic 1st semester की मैथमेटिक्स सभी ब्रांचों के लिए। सबसे अहम बात यह है कि यहाँ पर मैथमेटिक्स जीरो से मान के चलिए, अगर आप नाइन्थ में नहीं पढ़े हैं, टेंथ में भी अच्छे से नहीं पढ़े हैं, इलेवेंथ ट्वेल्थ भी अच्छे से नहीं पढ़े हैं, तो यहाँ पर कहीं से कोई भी दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। जीरो से पढ़ाया जाएगा मैथमेटिक्स, हीरो तक लेके जाया जाएगा। आप बिल्कुल चिंता ना करें, लगातार बने रहिए हमारे साथ। चलते हैं, हम लोग एक चैप्टर को स्टार्ट करने वाले आज हैं। चैप्टर का नाम जो आप लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे वो है दो, एक समांतर चतु समांतर श्रेणी पढ़ेंगे, दूसरा गुणोत्तर श्रेणी पढ़ेंगे। और ये दो आपके लिए पैटर्न में है, जो आपके सिलेबस में ये दो श्रेणियां दी गई हैं, क्रम वाइज हम लोग दोनों पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग आज स्टार्ट करते हैं समांतर श्रेणी। अगर आप लोग पेन और कॉपी नहीं लिए हैं तो आप जाके निश्चित रूप से ले लीजिए, नहीं तो ऐसी पढ़ाई का कोई मतलब नहीं निकलेगा। इधर हम पढ़ाएंगे, आप देखेंगे, आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, लेकिन अगर आप लिखेंगे नहीं, रिवीजन नहीं करेंगे तो भूल जाएंगे, इसका कोई मतलब नहीं निकलेगा। तो आप सबसे पहला काम कि आप अपने नोट्स बुक और एक पेन लेकर बैठ जाइए। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए, समांतर श्रेणी, समांतर श्रेणी है क्या? श्रेणी और समांतर, समांतर देखिए शब्द से ही इसके स्पष्ट हो रहा है बेटा, ध्यान से देखिए, इसके नाम से ही स्पष्ट हो रहा है। समांतर, समांतर, समान अंतर, देखिए समान प्लस अंतर, इसके नाम से ही दर्शाया जा रहा है कि समान अंतर कहने का मतलब जिसमें क्या हो, जो वो श्रेणी, वो सीरीज जिसमें क्या हो, समान का अंतर हो, और उसी श्रेणी को हम क्या कहेंगे, समांतर श्रेणी कहेंगे। फिर से समझिए, वह श्रेणी जिसके पदों के बीच का अंतर, जिनके पदों के बीच का अंतर क्या हो, निश्चित हो, समान हो, वह क्या होगा, समांतर श्रेणी। लेकिन ध्यान दीजिएगा वो पद कौन से होने चाहिए, क्रमागत पद होने चाहिए। जैसे दो, चार, छः, आठ, दस, कामा डॉट डॉट डॉट। अगर क्रमागत दो पद को लेकर हम घटाएं और उनके बीच का अंतर क्या आ जाए, सेम आ जाए, उनके बीच का अंतर क्या आ जाए, निश्चित आ जाए, तो वह हमारा श्रेणी क्या होगा, समांतर श्रेणी होगा। My dear देखिए कैसे क्रमागत लेंगे, ऐसा नहीं कि एक यहाँ से उठा लेंगे, एक ऐसा उठा लेंगे, ऐसा नहीं। क्रमागत पदों का क्रमागत पदों के बीच का अंतर निकालेंगे। देखिए कैसे, जैसे मान लीजिए ये हम ले लिए, ये वाला पद ले लिए आठ छः, ये देखिए दो आ रहा है। यहाँ से देखिए चार दो, ये देखिए दो आ रहा है। यहाँ से देखिए दस आठ, ये दो आ रहा है। तो कहने का मतलब यहाँ पे देखिए अंतर जो आ रहा है हमारा क्या आ रहा है, सेम आ रहा है ना। प, पहले पद को लेकर दूसरे पद को लेकर उसके पूर्व वाले पद को अगर हम घटाते हैं और अंतर सेम आता है तो वो सिद्ध होता है कि वह हमारा क्या है, समांतर श्रेणी है, Arithmetic Progression है। Arithmetic Progression में हम हम लोग आगे भी क्या करेंगे, इंडिकेट कर लेंगे एपी से। क्या कर लेंगे, एपी से इंडिकेट कर लेंगे उसको। तो हमारे कहने का तात्पर्य है, हो गया। अब परिभाषा एक बार फिर से समझ लीजिए, समांतर श्रेणी कोई परिभाषा लिखा नहीं रहे हैं, डिफिनेशन इसकी लिखा नहीं रहे हैं, आप दिमाग में सेट कर लीजिए इसको। ऐसे ही सेट करेंगे, कैसे कि हमने बताया क्या कि समांतर श्रेणी, समांतर श्रेणी बेटा है क्या कि समांतर नाम से उसके स्पष्ट है कि समान का अंतर, जिनके पदों के बीच, क्रमागत पदों के बीच का अंतर क्या हो, समान हो, वही समांतर श्रेणी है। और वो क्या हो, क्रम में हो। समझ में आ गया? उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। हाँ, अब आगे बात आती है, ये तो हमारा हो गया समांतर श्रेणी हो गई। अब बात ये आती है कि ये जो समान, ये अंतर जो निकल रहे हैं, ये अंतर है क्या, ये अंतर क्या है, अंतर, इसी अंतर को हम लोग बोलते हैं सर्वांतर। इसी अंतर को क्या बोलते हैं, सर्वांतर। सर्वांतर का मतलब जो उनके बीच का अंतर आ जाए वही हमारा क्या हो गया, सर्वांतर, जिसको हम लोग पढ़ते हैं क्या, कॉमन डिफरेंस। क्या होता है कॉमन डिफरेंस, कहीं और से पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, एकदम आसान तरीका क्या कि दो पदों के, दो क्रमागत पदों के बीच का अंतर जो निकाल लो, जो आ जाए वही हमारा सर्वांतर हो गया। समझ में आया? तो हमारा जो सर्वांतर क्या होगा, चलिए देखते हैं, सर्वांतर हेडिंग डाल देते हैं, सर्वांतर कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस बेटा क्या होगा कि जो पदों के बीच का जो अंतर निकलेगा वही हमारा क्या होगा, कॉमन डिफरेंस होगा। कैसे, चलिए हम दिखाते हैं आपको। यहाँ पे आपने देखा, एक और देख लीजिए, एक एग्जांपल और देख लीजिए।
कॉमन डिफरेंस को हमेशा डी से लिखते हैं, ध्यान दीजिएगा। अगर आप अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में कॉमन डिफरेंस डी और प्रथम पद ए, फर्स्ट टर्म ए को आप अच्छे से समझ लिए तो मान के चलिए कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की जड़ तक आप घुस सकते हैं और सब जितने भी क्वेश्चन है जैसे भी है सब समझ लेंगे। सिर्फ आप प्रथम पद और सर्वांतर डी दोनों को मजबूती से पकड़ लीजिए, पूरे अर्थमेटिक को पकड़ लेंगे आप, विश्वास कीजिए। तो कॉमन डिफरेंस क्या है, समांतर श्रेणी क्या है, देखिए समांतर श्रेणी का कॉमन डिफरेंस क्या है, इसको हम लोग लिखते हैं क्या, डी। क्या लिखते हैं, डी। डी बराबर जो हमारा होता है वो T two minus T one. कहने का मतलब क्या कि दूसरे टर्म से पहले वाला टर्म घटा दीजिए, बराबर T four minus T three. कहने का मतलब उसके पूर्व वाले पद में उस पद को घटाने के बाद अंतर अगर सेम का आ रहा है तो वही हमारा सर्वांतर हो जाएगा। फिर से एक बार समझिए, जैसे हमको दे दिया गया पाँच आठ ग्यारह चौदह सोलह, एक सेकंड, एक सेकंड, चौदह सत्रह। देखिए अब हमको चेक करना है कि ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में है कि नहीं है, ये समांतर श्रेणी में है कि नहीं है। कैसे चेक करेंगे कॉमन डिफरेंस में है या नहीं है, तो चलिए चेक करेंगे। ये हमारा क्या होता है, पहला टर्म्स होता है, ये दूसरा होता है, ये तीसरा, ये चौथा और ये पांचवा। चेक करिए, टी टू, टी टू क्या, ये कहने का मतलब आठ माइनस टी वन मतलब पांच, आया क्या, क्या आ गया थ्री। ऐसे यहाँ पे टी फोर और टी थ्री निकालिए, टी फोर क्या है, टी थ्री क्या है, ये देखिए यहाँ पर। तो यहाँ पे देखिए चौदह में से ग्यारह गए थे, यहाँ पे देखिए दोनों के बीच का अंतर क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। तो सेम आ रहा है तो ये क्या हो गया, समांतर श्रेणी में है ना। किसी दो टर्म, दो तीन टर्म्स को लेकर चेक कर लीजिए, वहां पर अगर सेम आता है तो वो हमारा समांतर श्रेणी में अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में होगा, अन्यथा नहीं होगा। समझ में आया? उम्मीद करता हूं कि आपको सर्वांतर समझ में आ गया होगा अच्छे से। सर्वांतर किसी समांतर श्रेणी के दो पदों, क्रमागत दो पदों को लेकर घटाइए और बीच का अंतर क्या आ जाए, सेम, तो वो क्या होगा, वही क्या होगा जो आएगा वो क्या होगा, हमारा सर्वांतर होगा। चलिए चलते हैं आगे। सर्वांतर कैसे निकालेंगे भाई, डी बराबर कैसे निकालेंगे, T two minus T one बराबर T four minus T three. कहने का मतलब उसके पहले वाले में घटा देंगे। चलिए आगे देखिए, चलिए चलते हैं आगे। इसके बाद हम बात करते हैं समांतर श्रेणी की जांच कैसे करेंगे, समांतर श्रेणी को कैसे जानेंगे कि ये समांतर श्रेणी में है। तो इसके लिए भी हम किसका यूज करेंगे, T two minus T one बराबर T four minus T three कर लेंगे। अगर उनके बीच का अंतर सेम, सर्वांतर अगर सेम आता है तो वो हमारा क्या होगा, समांतर श्रेणी में होगा, अन्यथा नहीं होगा। चलिए इसके बाद अहम बात ये होती है हमारी कि व्यापक पद क्या होता है। व्यापक पद क्या होता है, किसी समांतर श्रेणी का व्यापक पद क्या होता है, general terms of an AP, general terms of an AP क्या होता है ये चलिए समझते हैं हम लोग। क्या होता है जनरल टर्म्स। व्यापक पद, समांतर श्रेणी का व्यापक पद, आगे लगा लेते हैं एपी लिख देते हैं, चलिए शॉर्ट में। समांतर श्रेणी का व्यापक पद, general terms of an AP कैसे निकालेंगे, चलिए देखिए। मान लेते हैं, माना माना कोई किसी श्रेणी का प्रथम पद ए, माना किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए और सर्वांतर डी है। माना किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए और सर्वांतर क्या है, डी है, तो वह उसका व्यापक पद क्या होगा, चलिए हम देखते हैं। लिख लेते हैं माना। चलिए देखते हैं व्यापक क्या पद क्या होता है, व्यापक पद क्या होता है, चलिए देखते हैं। माना, मान लेते हैं, माना श्रेणी का प्रथम पद ए है, माना कि श्रेणी का प्रथम पद क्या है, ए है। माना समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए, मान लिया कि पहला पद हमारा क्या है, ए है, तथा सर्वांतर सर्वांतर डी है। माना समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए तथा सर्वांतर डी है तो उसका व्यापक पद क्या होगा? व्यापक पद ध्यान से समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए माय डियर, आपको बता देना चाहते हैं कि ये जो आप पढ़ रहे हैं, अगर आप नहीं पढ़े हैं, कभी भी समांतर श्रेणी का नाम तक नहीं जानते, नाम भी नहीं सुने हैं, या कोई भी बच्चा हो कक्षा सिक्स सेवन्थ एट से लेकर अगर वो भी कुछ नहीं जानता, अगर उसको भी पढ़ाओगे तो जिस लेवल से पढ़ाया जा रहा है निश्चित रूप से उसको भी समझ में आ जाएगा। तो चलिए, माना समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए तथा सर्वांतर डी है, तो क्या होगा हमारा general term? A, A plus D, A plus two D, A plus three D, A plus four D, dot dot dot. ध्यान दीजिए, इसकी बहुत जरूरत पड़ेगी। A comma A plus D, A plus two D, A plus three D, A plus four D. कहने का मतलब प्रथम पद हमारा ये है, द्वितीय पद हमारा ये है, तृतीय पद हमारा ये है, चौथा पद हमारा ये है, पांचवा पद ये हमारा है, आगे स्वान आगे ऐसे बढ़ता जा रहा है। या लिखना चाहो T one, T two, T three, T four, T five, आगे ऐसे जा रहा है। हम लोग इंडिकेट कर लेंगे, चौथा टर्म्स है टी फोर, पांचवा टर्म्स है टी फाइव, तीसरा टर्म्स है टी थ्री। ठीक, चलिए देखते हैं आगे। व्यापक पद प्यारे बच्चों कैसे निकाला जा, क्या होता है, आप लोग ध्यान दीजिए कैसे होता है, क्या होता है। जनरल टर्म्स एपी का प्रथम पद ए, सर्वांतर डी है, तो ए कॉमा ए प्लस टी, और यहाँ पे चलिए आगे आगे बात करते हैं उसकी जो बात करने वाले थे। चलिए अगले अगले टॉपिक पे बात करते हैं हम लोग। चलिए जो बोलने वाले थे इसमें हम कॉन्सेप्ट को क्लियर कर रहे हैं, देखिए अच्छे से।
सर्वांतर आपने पढ़ा, व्यापक मान निकाल, व्यापक पद क्या होते हैं, समांतर श्रेणी के व्यापक पद क्या होते हैं, ये हमने पढ़ा। अब बात करते हैं समांतर श्रेणी होती क्या है, उसकी परिभाषा, वो हमने बात किया। अब बात करते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिस पर सारे क्वेश्चन लगते हैं, जिस पे सारे क्वेश्चन क्लियर होते हैं, उस पर हम बात करते हैं, वो हमारा क्या है, यनथ टर्म्स। समांतर श्रेणी का यनवा पद, समांतर श्रेणी का यनवा पद कैसे निकाला जाता है, ध्यान दीजिएगा। अभी जो बात किया हमने उसी पे उसको हम निकाल के दिखाते हैं। समांतर श्रेणी का श्रेणी का यनवा पद, nth terms of an AP. Nth terms क्या कैसे निकालते हैं यनथ टर्म्स, चलिए हम बात करते हैं कैसे निकाला जाता है यनथ टर्म्स। अभी इसके पहले हमने लिखा था क्या, क्या लिखा था, व्यापक पद लिखा था। व्यापक पद हमारा क्या था, देखिए जो बात करने वाले थे वो यहाँ पे कर रहे हैं, A plus A plus D, A plus two D, A plus three D, A plus four D, dot dot dot. ध्यान से समझिए, एकदम ध्यान से समझिए, और यहाँ पे समझिए कि ये इससे यनथ टर्म्स कैसे निकाले जाते हैं, इसकी ज़रूरत, इसकी अहमियत क्या है, आगे आपको पता चल जाएगा। अगर नहीं समझना है फिर बीच पीछे करके इसको देख भी लेना, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर एक चीज़ हम आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे एक चीज़ मिल रही है हमको, क्या, प्रथम पद हमारा ए है, फर्स्ट टर्म हमारा ए है, तो सब में देखिए ए ए ए ए ए, सब में ए विद्यमान है। लेकिन डी में देखिए, यहाँ पे डी में देखिए एक डी है, यहाँ पे टू डी है, यहाँ पे थ्री डी है, यहाँ पे फोर डी है। कहने का मतलब पहले टर्म्स में, यहाँ ऐसे लिख के हम बता रहे हैं, चलिए देखिए वन माइनस वन कर दें इंटू डी, एक में से एक घटाएंगे जीरो, जीरो में डी से गुणा कराएंगे जीरो हो जाएगा, कहने का मतलब एक आएगा। आगे देखिए ए प्लस, डायरेक्ट आपको सभी लोग क्या बताते होंगे, डायरेक्ट बता देंगे आपको एनथ टर्म निकालने का फार्मूला, लेकिन यहाँ पे एनथ टर्म्स बनता कैसे है ये बताया जा रहा है, इस पे आप विशेष ध्यान दीजिए। यहाँ पे क्या हो रहा है देखिए, two minus one into D, देखिए दो में से एक घटाएंगे एक आएगा, ये हमारा वन। आगे चलिए ए प्लस Three minus one into D. देखिए तीन में से एक घटाएंगे टू डी, लिख सकते हैं कि नहीं? जी हाँ लिख सकते हैं। चलिए आगे, A plus four minus one into D, four में से वन घटाएंगे थ्री डी, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे, A plus five minus one into D, five में से वन घटाएंगे फोर आएगा, फोर डी। चलिए आगे, अब यहां पे देखिए एक चीज हमको दिख रहा है, क्या दिख रहा है कि सब में देखिए एक कम हो रहा है, देखिए दो में एक कम, सब में एक कम हो रहा है, जितना यहाँ पे है उसमें एक कम हो रहा है, देखिए एक कम होता जा रहा है ना। तो ऐसे अगर हम बताओ यहाँ पे हम पांच था तो हम क्या कर दिए, चौथा पद निकाल रहे थे तो क्या कर दिए, पांच माइनस एक, पांचवा पद निकाल रहे हैं, ये देखिए ये हमारा प्रथम पद है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, टी फाइव, टी फाइव अगर हम निकाल रहे थे फाइव माइनस वन कर दिए। यहाँ पे देखिए टी फोर निकाल रहे थे तो फोर माइनस वन कर दिए, टी थ्री निकाल रहे हैं, टी थ्री निकाल रहे हैं तो देखिए थ्री माइनस वन कर दिए। अब बताओ बेटा अगर यनवा पद हम निकालेंगे, टी यनवा निकालेंगे तो हमारा क्या होगा, प्रथम पद सब में है, इसमें भी प्रथम पद होगा। थ्री था तो थ्री में क्या किया गया बताओ, एक कम कर दिया गया। तो वैसे अगर यनवा हम निकाल रहे हैं तो क्या करेंगे, यन माइनस वन नहीं करेंगे, सब में देखिए वन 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 लेस हो रहा है तो इसमें भी करेंगे वन इंटू डी, सब में लग रहा है डी लग गया, तो ये हमारा फार्मूला तैयार हो गया, यनथ टर्म्स का फार्मूला हमारा तैयार हो गया। समझ में आया कैसे? फिर से एक बार व्यापक पद देख रहे हैं, जो जैसे हम पांचवा पद निकाल रहे हैं तो चार माइनस एक कर रहे हैं, पांचवा पद निकाल रहे हैं, पांचवा टर्म्स निकाल रहे हैं पांच माइनस एक कर रहे हैं, तीसरा निकाल रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, तीन माइनस एक कर रहे हैं। और इसी तरीके से अगर हम यनवा पद निकालेंगे बेटा तो क्या करेंगे, यन माइनस वन करेंगे। यही हमारा फार्मूला है, यही हमारा फार्मूला है जिसपे हमारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। टी एन बराबर A plus N minus one into D, यही हमारा फार्मूला है यनवा पद निकालने का। चलिए आगे हम लिखते हैं, आगे आगे देखते हैं। देखिए किसी किसी एनसीईआरटी बुक में आप लोगों ने पढ़ा होगा ए एन, ए एन बराबर, अधिकतर बच्चे ए एन जानते हैं, ए एन भी सही है, ये भी सही है। किसी किसी बुक में आपको एन टर्म्स के लिए ए एन मिल जाएगा, ठीक।
कहीं कहीं पे आपको टी वन टी एन मिल जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। ए एन ए एन बराबर लिख लेते हैं A plus N minus one into T. ये हमारा दोनों फार्मूला बन के तैयार हो गया है। किसका? यनथ टर्म्स का। यनथ टर्म्स अगर पूछेगा तो क्या करेंगे, खट से हम यही यूज कर देंगे फार्मूला, ठीक। अब बताओ, मान लो अब इसका इसकी ज़रूरत क्यों पड़ गई ये फार्मूले की? देखिए मान लीजिए आपको पाँच आठ ग्यारह चौदह सत्रह कामा डॉट डॉट डॉट, आप तीन पद पूछ, तीन थ्री टर्म्स तक पूछ लिया तो आप बता देंगे। क्यों? तीन जोड़ते जा रहे हैं, देखिए पाँच पाँच तीन आठ, आठ तीन ग्यारह, तीन चौदह, तीन सत्रह, आगे भी आप बता देंगे तीन जोड़ के, आगे भी तीन जोड़ के बता देंगे। लेकिन अगर आपसे कोई पूछ ले सौवां, तब आप क्या करोगे? समस्या हो गई ना भाई, सौ तक हम कहाँ जोड़ पाएंगे, कितना लिखेंगे, कितना जोड़ेंगे। मान लीजिए कोई पूछ लिया एक हज़ारवां, फिर क्या करेंगे आप? ऐसे तो संभव है नहीं कि लिखते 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 जोड़ेंगे। तो उसके लिए सटीक तरीका, सरल फार्मूला, बिल्कुल सरल फार्मूला क्या है, ए एन बराबर यनथ टर्म, जो भी टर्म्स पूछ ले, बीसवां, पचासवां, सौवां, दो सौवां, यनथ टर्म्स तक पूछ ले तो आप उसका योग करने की, उसको आप ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, सीधा आप फार्मूले पर लगाएंगे, खट से आंसर पाएंगे, ठीक। उम्मीद करता हूँ कि आपको यहाँ तक, जहाँ तक हमने बताया, यहाँ तक आपको विधिवत समझ में आया होगा। तो फिर इसी क्रम में हम नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे इस फार्मूले के यूज़ क्या है और कैसे इस पे क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा। सब कुछ लेकर आएंगे हम अगले वीडियो में, जिसमें आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चन कराएंगे आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन कराएंगे। और यहाँ आज जो हमने पढ़ाया गया, जो इस लेक्चर में आप लोग क्या करेंगे कि नोट्स बनाएंगे और अच्छे से लिख के तैयार करेंगे, पढ़ते रहेंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।